गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हम लोग केमिस्ट्री का रिवीजन कर रहे थे और हम लोग का टारगेट क्या है? टारगेट है आने वाले अगले एग्जाम, जैसे छियासठवीं BPSC का प्री हो या BPSSC जो बिहार एसआई या आम बोलचाल की भाषा में बिहार दरोगा कहते हैं उसका मेन होने वाला है, या फिर जो नई वैकेंसी निकली है उसका प्री होगा, ईएसआई का प्री होगा, या बिहार फॉरेस्ट ऑफिसर हो या कोई भी एग्जाम हो जिसका आने वाले एग्जाम या कोई भी वन डे एग्जाम जिसमें और विज्ञान समान विज्ञान से क्वेश्चन आते हैं तो उसके लिए यह उतना ही लाभकारी है। तो इस कड़ी में आज हम लोग का डे नंबर सिक्स है, यानी इससे पहले क्या किए थे हम लोग, इससे पहले हम लोग फिजिक्स के भी का भी एक कहेंगे उसका रिवीजन कर चुके हैं और आज हम लोग केमिस्ट्री का शुरू किए हुए हैं, उसमें यह केमिस्ट्री का तीसरा वीडियो होगा। तो आज हम लोग जल के बारे में जानेंगे। उससे पहले एक बात कि अगर यह चैनल अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। तो देखते हैं जल यानी वाटर यानी एच टू ओ। तो यह, यह इसके बिना तो पृथ्वी या पृथ्वी पर जो जीवन है इसकी कल्पना ही नहीं की जा सकती। अब पूछिएगा ऐसा क्यों? क्योंकि पृथ्वी की जो पहचान है वह जल के कारण ही इसकी अन्य ग्रह, ग्रहों से अलग पहचान है, नहीं तो पृथ्वी में और, और ग्रह में अंतर ही किया। किस प्रकार का जल साबुन के साथ फेन नहीं उत्पन्न करता है? यानी हम लोग जानते हैं कि कठोर जल और मृदु जल, मृदु जल और कठोर जल में अंतर क्या है कि मृदु जल सामान्य साबुन के साथ भी अभिक्रिया कर लेता है, लेकिन कठोर जल यह सामान्य यानी साबुन के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, अतः वह कठोर जल है। यानी उसमें हम लोग कपड़ा नहीं धो सकते हैं, उसमें अपना बर्तन या कोई काम नहा साफ नहीं कर सकते हैं, कपड़ा वह गंदा का गंदा ही रह जाएगा। तो आगे देखिए, जल अर्थात हार्ड वाटर की बात हो रही है। जल की अस्थायी कठोरता के क्या कारण है? कैसी कठोरता? तो अस्थायी कठोरता, तो कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड तथा सल्फेट के कण, मैग्नीशियम तथा कैल्शियम के क्लोराइड और सल्फेट के कण के कारण ही जल की अस्थायी कठोरता हो जाती है। जल की अस्थायी, वह तो अस्थायी था, उसमें कैल्स-, कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड तथा सल्फेट के कण रहते हैं। अगर क्वेश्चन आए कि जल की अस्थायी कठोरता टेम्परेरी, इसके कारण क्या है? इसका भी कारण कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट, उसका क्या था? क्लोराइड तथा सल्फेट के कण, और इसका है कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट के कारण जल अस्थायी रूप से कठोर होता है। अर्थात अस्थायी है, इसका मतलब क्या कि हम लोग इस पानी को गर्म कर देंगे सिंपल, तो उससे भी इसकी अस्थायी कठोरता खत्म हो जाएगी। जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन के अणु का भार कितना होता है? तो हाइड्रोजन का अणु एक होगा और ऑक्सीजन का आठ होगा। कैसे? हम लोग जानते हैं कि एच टू ओ रहता है, मतलब ऑक्सीजन में क्या होगा? तो ऑक्सीजन का जो परमाणु क्रमांक क्या होगा? तो उसका एच टू आठ पर होता है, आठ दो दो ऑक्सीजन तो सोलह और एक हाइड्रोजन हो जाता है, तो ये क्या समीकरण होगा इसका? एक अनुपात आठ रहता है। जबकि जल में भार के हिसाब से, जबकि जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन के अनुपात आयतन के हिसाब से, तो आयतन के हिसाब से हाइड्रोजन दो और ऑक्सीजन एक होता है। समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा लवण होगा? तो समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में सोडियम क्लोराइड, यानी जो खाने वाला सामान्य नमक होता है वह इसी से प्राप्त होता है। तो सबसे कम, सबसे अधिक कौन होगा? तो सोडियम क्लोराइड। जल का अणुभार होता है, तो जल का अणुभार अठारह है, यानी दो ऑक्सीजन, सॉरी सोलह ऑक्सीजन और दो हाइड्रोजन। जल का अणुसूत्र होता है एच टू ओ। भारी जल का अणुभार होता है, भारी जल का बीस, भारी जल का कितना होगा? बीस। किस प्रकार का जल साबुन के साथ आसानी से अधिक झाग देता है? तो सॉफ्ट वाटर यानी मृदु जल की बात हो रही है। जल की अस्थायी कठोरता दूर करने की भौतिक विधि तो क्या है? जल को बॉयल कर दीजिए यानी उबाल दीजिए तो इसका अस्थायी कठोरता दूर हो जाएगा। शुद्ध जल होता है, शुद्ध जल क्या होता है? वह उदासीन होता है, यानी उसका पीएच मान सात होगा। जल के शुद्धिकरण के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? क्लोरीन का। अब सीमेंट से भी कुछ फैक्ट देख लेते हैं। पोर्टलैंड सीमेंट यानी जो सीमेंट घरों में इस्तेमाल होता है उसका नाम क्या है? पोर्टलैंड सीमेंट। इसके खोजकर्ता जोसेफ एस्पडीन को माना जाता है, जोसेफ एस्पडीन। सीमेंट के जमने की क्रिया को मंद करने के लिए कौन सा पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो जिप्सम का, ताकि सीमेंट धीरे धीरे जमे, नहीं तो सीमेंट पे पानी मिलाएं और वह अगर एकाएक जम जाएगा तब तो वह काम करने के लायक उपयुक्त ही नहीं रहेगा। जिप्सम का सूत्र होता है C A S O four two H two O. Gypsum का क्या सूत्र होता है? C A S O four dot two H two O. Cement के उत्पादन में कच्चे माल के रूप में क्या क्या इस्तेमाल किया जाता है? तो चूना पत्थर एवं चिकनी मिट्टी। क्या क्या? चूना पत्थर एवं चिकनी मिट्टी का इस्तेमाल होता है। चूना पत्थर का रासायनिक नाम तो कैल्शियम कार्बोनेट यानी C S C O three, और चूना पत्थर से प्राप्त होता है तो कैल्शियम ऑक्साइड। किससे? तो चूना पत्थर से। सीमेंट में एलुमिना की मात्रा अधिक रहने पर क्या होगा? तो वह जल्दी जम जाएगा। सीमेंट में चूना की मात्रा अधिक रहने पर जमते समय सीमेंट में क्या पड़ जाएगी? तो जल्दी जमेगा तो उसमें दरार पड़ने की संभावना अधिक है, यानी वह क्रैक कर जाएगा। अब हम लोग कांच से संबंधित कुछ फैक्ट याद करेंगे, यह बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे सर्वोत्तम श्रेणी कांच होता है, उसका नाम क्या है? तो जेना कांच। क्या नाम है? जेना कांच।
विद्युत बल्ब, कैमरा व दूरबीन के लेंस के निर्माण में किस कांच का उपयोग होता है? उसका नाम है फ्लिंट कांच। विद्युत बल्ब, कैमरा व दूरबीन में किस कांच का इस्तेमाल होता है? तो फ्लिंट कांच का। धूप के चश्मों के लेंस के निर्माण में किस कांच का उपयोग होता है? तो धूप के जो चश्मे होते हैं उसमें जो कांच लगता है उसके लेंस के लिए उसका नाम है क्रुक्स कांच। सामान्यतः चश्मों के लेंस बने होते हैं तो वह क्राउन कांच के। चश्मों के जो सामान्यतः चश्मों के लेंस बनते हैं वह क्राउन कांच के। कोबाल्ट ऑक्साइड कांच को कौन सा रंग प्रदान करता है? तो वह गहरा नीला रंग प्रदान करता है। कौन? तो कोबाल्ट ऑक्साइड। कांच एक प्रकार का है, क्या है? तो यह मिश्रण है। अक्रिस्टलीय ठोस रूप में कांच क्या है? तो यह अतिशीतित द्रव्य है, लिक्विड है। कांच को कठोर बनाने के लिए उपयोग करते हैं किसका? तो पोटेशियम क्लोराइड का इस्तेमाल करते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब विस्फोटक से संबंधित एग्जाम में बार बार आता है और एग्जामिनरों का सबसे favourite D N T N T dynamite यानी कि आर डी एक्स होता है। तो इससे संबंधित कुछ फैक्ट देखेंगे। तो कुछ प्रमुख विस्फोटक जैसे डायनामाइट बनाने वाले कौन? अल्फ्रेड नोबेल। इसका ही नाम है T N T, T N G, T N P, R D X. और आर डी एक्स जो बार बार आजकल हम लोग टीवी पर कोई भी समाचार देखिएगा तो उसमें आतंकवादी हमला होगा तो उसमें बोलेगा कि इसमें आर डी एक्स का इस्तेमाल किया गया था। तो आर डी एक्स का पूरा नाम होता है research and development explosive. R D X के खोजकर्ता हैं, नाम है इनका हैनिंग। सबसे खतरनाक विस्फोटक कौन होता है? तो आर डी एक्स होता है। डायनामाइट के खोजकर्ता अल्फ्रेड नोबेल और इन्हीं के नाम पर आज नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। क्यों? क्योंकि इनको लगा था, इन्होंने जो खोज तो किया यह अच्छे कामों के लिए, लेकिन बाद में इनको पता चला कि इसका इस्तेमाल अच्छे काम से अधिक गलत काम के लिए हो रहा है, जिसलिए इन्होंने जो व्यक्ति मानवता के लिए कुछ अच्छा करेगा, अच्छे खोज करेगा, उसको नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की और जो इनका पैसा था इसको बैंक में रखकर उसके ही इंटरेस्ट से नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। अमेरिका में जो आर डी एक्स का अन्य नाम, तो अमेरिका में इसका नाम क्या है? साइक्लोनाइट। जर्मनी में हेक्सोजन और इटली में टी फोर। इसे किसका नाम है? तो आर डी एक्स का ही नाम है। टी एन टी का पूरा नाम क्या होता है? Trinitrotoluene. T N T trinitrotoluene. और टी एन पी, तो टी एन पी का पूरा नाम है ट्राईनाइट्रोफिनॉल और टी एन जी का पूरा नाम ट्राईनाइट्रोग्लिसरीन। और ये सब क्या है? तो ये सब विस्फोटक है।
विस्फोटक मतलब कि एकाएक ऊर्जा का अत्यधिक प्रवाह है, जिससे हमें क्या लगता है कि वह धमाका की तरह महसूस होता है और जिसे अपार जान माल की हानि करने के लिए वह सक्षम हो, तो वह क्या है? तो वह विस्फोट है। उर्वरक अर्थात फर्टिलाइजर, सड़ी गली कार्बनिक वस्तुओं से तैयार की गई खाद को क्या कहेंगे? तो उसको हम लोग जैविक खाद यानी कंपोस्ट कहेंगे। यूरिया में नाइट्रोजन का परसेंटेज कितना होता है? तो 46%। यूरिया किस प्रकार का उर्वरक है? तो यह नेत्रजन यानी नाइट्रोजनी उर्वरक है, मतलब क्या है, पौधों में नाइट्रोजन की उपस्थिति बढ़ाता है। नाइट्रोलियम क्या है? तो यह एक उर्वरक है। सामान्य उर्वरकों में जिन तीन तत्वों की सबसे अधिक आवश्यकता होती है वे कौन है? उनका फुल फॉर्म होता है एन पी के। एन बराबर क्या? एन बराबर nitrogen, P for phosphorus and K for potassium, तो एन पी के। नाइट्रोजनी उर्वरकों का इस्तेमाल कहाँ होगा? तो देखिए, नाइट्रोजनी उर्वरक ये मृदा यानी मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी को पूरा करते हैं। हम लोग जानते हैं कि पेड़ पौधों या जो सारे जीव जंतु हैं उस उन सब के लिए नाइट्रोजन सबसे अधिक आवश्यक है। अब पूछेगा ऐसा क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन से ही जो प्रोटीन का निर्माण होता है, या दलहनी पौधे या कोई भी पौधा हो जिसमें प्रोटीन बनेगा किससे? तो नाइट्रोजन से ही। लेकिन कोई पौधा या मानो नाइट्रोजन को डायरेक्ट ऑक्सीजन की तरह शोषण नहीं कर सकता है, करेगा भी उसका इस्तेमाल नहीं करता है। तो इसका इस्तेमाल कैसे होगा? नाइट्रोजन को नाइट्रेट के रूप में, और इसको जो ज़मीन में स्थिरीकरण किया जाएगा तब पेड़ पौधे इसको संग्रहण करते हैं और उससे वो अपना खाना बनाएंगे, विकास करेंगे और उसके बाद में मानव उसको खाएगा तो मानव को प्रोटीन के रूप में वह शरीर में जमा हो जाती है। हम लोग यूरिया देख रहे थे, तो यूरिया में देखिए, यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा छियालीस परसेंट। यूरिया किस प्रकार का उर्वरक है? तो नाइट्रोजनी यूरो यह फर्टिलाइजर है यानी उर्वरक है। नाइट्रोलियम है क्या है? तो यह एक उर्वरक है। सामान्य उर्वरकों में जिन तीन तत्वों की सबसे अधिक आवश्यकता होती है वे हैं एन पी के यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। अब स्पेशल हम लोग नाइट्रोजनी उर्वरक के बारे में थोड़ा देखते हैं। तो ये मृदा में नाइट्रोजन की कमी को पूरा करते हैं, उदाहरण के लिए urea, ammonia nitrate, calcium cyanamide. और फास्फेटी फास्फेटी उर्वरक ये मृदा में फास्फोरस की कमी को पूरा करते हैं, उदाहरण super phosphate of lime, triple super phosphate आदि। पोटास उर्वरक ये मृदा में पोटेशियम की कमी को पूरा करते हैं, उदाहरण potassium chloride, potassium nitrate, potassium sulphate. Exam में आता है कि ऐसा कौन सा उर्वरक है जिसके मामले में भारत है एकदम जीरो है यानी सौ परसेंट आयात पर आश्रित है, तो है पोटास। पोटास उर्वरक क्या करेगा? तो ये मृदा में पोटेशियम की कमी को पूरा करते हैं और इसका उदाहरण तो देख ही चुके हैं, potassium chloride, potassium nitrate, potassium sulphate.
साबुन व अपमार्जक, इसके बारे में बार बार क्वेश्चन आता है। इस मृदु जल के साथ झाग देगा कौन? साबुन। कठोर जल के साथ तो अपमार्जक, कठोर जल के साथ झाग नहीं देता है कौन? तो साबुन। लेकिन कठोर जल में अगर सफाई करना हो तो हम लोग डिटर्जेंट यानी अपमार्जक का इस्तेमाल कर सकते हैं। साबुन बनाने में निहित प्रक्रिया को क्या कहते हैं? उसको साबुनीकरण कहते हैं। अपमार्जक क्या है? तो यह शोधन अभी करता है। अपमार्जक यानी डिटर्जेंट क्या करता है? तो यह पृष्ठ को किस सिद्धांत पर काम करता है? तो यह पृष्ठ तनाव को कम कर देता है, जिससे गंदगी यानी मैल पानी के साथ बह जाते हैं। साबुन बनाने में कौन सा क्षारीय पदार्थ प्रयुक्त किए जाते हैं? नाम है कास्टिक सोडा यानी N A O H, caustic soda N A O H, caustic potash K O H. ये सब किस किसके इस्तेमाल? तो साबुन बनाने में, कास्टिक सोडा, कास्टिक पोटास। उच्च, यहाँ देखिए कहाँ है, उच्च वसीय अम्लों के सोडियम व पोटेशियम लवण कहलाते हैं क्या? उच्च वसीय अम्लों के सोडियम व पोटेशियम लवण कहलाएंगे साबुन। आगे देखिए, और साबुन में कौन? तो सॉफ्ट साबुन यानी उच्च वसीय अम्लों के पोटेशियम लवण क्या कहलाएंगे? सॉफ्ट साबुन। और आगे हो गया। अब हम लोग तेल और वसा से संबंधित कुछ फैक्ट देखेंगे। तेल और वसा पाए जाते हैं कहाँ? तो वनस्पतियों तथा जंतुओं में। जंतुओं से प्राप्त होने वाले प्रमुख वसा तो लार्ड, टैलो, घी तथा मक्खन है, ये सब जंतु से प्राप्त होते हैं। वहीं वनस्पतियों यानी वेजिटेबल से प्राप्त होने वाले तेल हैं जैतून का तेल, ओलिव ऑयल, अलसी का तेल, इंसीड ऑयल, सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल, मूंगफली का तेल, ग्राउंड नट ऑयल। जंतुओं से प्राप्त होने वाले तेल में जैसे व्हेल का तेल, कॉड लिवर ऑयल आदि महत्वपूर्ण है। साधारण ताप पर तेल क्या होगा? तो वह लिक्विड अवस्था में रहता है। वहीं साधारण ताप पर वसा यानी फैट्स ठोस अवस्था में रहता है, जमा रहता है। असंतृप्त वसा अम्लों यानी अनसेचुरेटेड फैटी एसिड के ग्लिसराइड जो साधारण ताप पर द्रव होते हैं वह क्या कहलाएंगे? वे तेल कहलाते हैं। वनस्पति घी के निर्माण में किस गैस का उपयोग किया जाता है? तो हाइड्रोजन का। कौन सी वनस्पति तेल हृदय रोगियों के लिए उपयुक्त है? तो सूरजमुखी का तेल। वनस्पति तेल का उपयोग होता है भोजन के रूप में तथा साबुन बनाने में। तेल व वसा शुद्ध अवस्था में कैसा होगा? तो उसका कलर नहीं होगा, कलरलेस यानी रंगहीन। तेल व वसा कार्बनिक विलायकों में जैसे ईथर, बेंजीन, क्लोरोफॉर्म, इन सब में क्या है तो विलय है, घुल जाएंगे। वनस्पति घी का गलनांक शरीर के ताप से कम होता है।
पेट्रोलियम खनिज तेल के उदाहरण हैं पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, कोलदार, बहुत। पेट्रोलियम किन पदार्थों का एक जटिल मिश्रण है? तो यह हाइड्रोकार्बन का जटिल मिश्रण होता है। हाइड्रोकार्बन का प्रयुक्त स्रोत है क्या है? तो जीवित भार, यानी पुराने जमाने में जो पेड़ पौधे या जंतु जड़ गल गए, मरे मर गए और पृथ्वी के अंदर दब जाते हैं। जो पेड़ पौधे या जो काष्ठी वनस्पति थे उनसे क्या बना? कोयला। लेकिन जो जीव जंतु था और उनका जो अपघटन हुआ वो भी बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में, तो उससे क्या बना? हाइड पेट्रोलियम पदार्थ। पेट्रोलियम की गुणवत्ता प्रदर्शित की जाती है ऑक्टेन नंबर, याद कीजिए ऑक्टेन नंबर से पेट्रोल और सीटेन नंबर से डीजल की गुणवत्ता का पैमाना है। कार के इंजन की नॉकिंग से बचने के लिए क्या उसमें मिलाया जाता है? तो नाम इसका टेट्रा इथाइल लेड, यानी इसे क्या करेगा कार? तो कार आवाज़ कम करेगा। व्यापारिक वैसलीन किससे निकाला जाता है? तो पेट्रोलियम से। पेट्रोलियम तथा एल्कोहल के मिश्रण को क्या कहा गया है? पेट्रोलियम और एल्कोहल के मिश्रण को, पेट्रोलियम नहीं पेट्रोल, पेट्रोल और एल्कोहल के मिश्रण को तो गैसोहॉल कहा जाता है। गैसोहॉल के नमूने की गुणवत्ता का पता कैसे लगाया जाएगा? तो इसके ऑक्टेन संख्या से। बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का उपयोग किया जाता है? तो रतनजोत यानी जेट्रोफा का। प्राकृतिक ईंधन है क्या है? तो पेट्रोलियम। रसोई की गैस एक मिश्रण है किसका? ब्यूटेन और प्रोपेन का। डीजल इंजन में प्रयुक्त ईंधन है डीजल की वाष्प और वायु, यानी डीजल इंजन में जो प्रयुक्त ईंधन है उसमें क्या रहता है? तो डीजल का वाष्प रहता है और वायु रहता है। द्रव सोना कहा जाता है किसको? तो पेट्रोल को। गैस से संबंधित कुछ फैक्ट देखते हैं। आग बुझाने में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड। गोबर गैस का प्रमुख घटक घटक है मीथेन। आग जलाने में सहायक गैस ऑक्सीजन। पेड़ पौधे पौधों रात में कौन सी गैस निकालते हैं? तो कार्बन डाइऑक्साइड। याद कीजिए पूरी दुनिया में कोई भी जो जीव जंतु हो या पेड़ पौधा सब श्वसन की क्रिया करेंगे तो वह कार्बन डाइऑक्साइड ही छोड़ते हैं। सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन कब छोड़ेंगे? जब वह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, तो उसके लिए सूर्य का प्रकाश होना मस्ट है। द्विपरमाणुक गैस है वह परमाणु, वैसा गैस जिसमें दो परमाणु हैं, तो नाम है इसका द्विपरमाणु, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन आदि। स्ट्रेंजर गैस होते हैं जीनॉन। क्रैकिंग गैस जिसका नाम है सल्फर डाइऑक्साइड। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली गैस है एथिलीन। गुब्बारों को उड़ाने के लिए कौन सी गैस भरी जाती है? हीलियम। और वायुयानों के टायरों में भरी जाती है हीलियम। प्रकाशीय सजावट तथा विज्ञापन के लिए विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस है, नाम है नियॉन गैस। अक्रिय गैस रेडॉन वायुमंडल में नहीं पाई जाती है। याद कीजिए यह कब मिलेगा? अगर भूकंप होने वाला हो तो उस जगह पर पहले से ही यह नेचुरली रूप से मिलता है।
और रेडॉन का इस्तेमाल तो कैंसर के उपचार में होता है। मोटर वाहनों के धुएं से निकलने वाली विषैली गैसें हैं कार्बन मोनोऑक्साइड यानी सीओ। रेफ्रिजरेटर में जल को ठंडा करने के लिए प्रयुक्त गैस नाम उसका अमोनिया। मीथेन गैस के स्रोत है तो दलदली भूमि, धान के खेत, जो जानवर जुगाली करने वाले जानवर और दीमक का जो अड्डा होता है ढेर, उनसे क्या निकलता है तो मीथेन। कोयले की खानों में प्रायः विस्फोट हो जाता है, क्यों? क्योंकि मीथेन गैस जब ऑक्सीजन के संपर्क में आती है तो उसमें आग लगने का संभावना की संभावना बढ़ जाती है। मार्श गैस कहते हैं मीथेन को। कौन सी गैसीय गैस अम्लीय वर्षा के लिए उत्तरदायी है? सल्फर हाइड्रोक्साइड। हाइड्रोजन सल्फाइड यानी एच टू एस गैस होती है, यह रंगहीन गैस होती है। कौन? हाइड्रोजन सल्फाइड, जिसे सड़े अंडे जैसी गंध आती है। कहीं कहीं आपको अमोनिया भी मिलेगा, अमोनिया नहीं ओजोन, जिससे भी गंध कैसी आती है तो सड़े अंडे जैसी, वो सही मछली जैसी गंध आती है। किसका? तो ओजोन से। अमोनिया का जलीय विलयन लाल लिटमस को क्या करेगा? नीले। अमोनिया का जलीय विलयन लाल लिटमस को नीला करेगा। और अमोनिया रंगहीन एवं तीखी गंध वाली गैस है। इसे सूंघने पर छींक तथा आंखों में आंसू आ जाते हैं। और इसका जलीय विलयन क्या होगा अमोनिया का? तो क्षारीय होता है और यह जल में अति विलेय है। विषैले गैस है। विषैले गैस में जैसे कि हाल ही में क्या हुआ था तो विशाखापट्टनम में एक हादसा हो गया था जिसमें बहुत सारे लोग, कुछ लोग मारे गए थे और बहुत सी न्यूज में आया था। उसमें था कि एलपीजी का जो पॉलीमर प्लांट था उसमें स्टेरिन गैस का रिसाव हो गया था। इससे पहले सीरिया में भी केमिकल एजेंट हुआ था, केमिकल अटैक हुआ था, जिसमें हुआ था कि नॉर्व गैस का रिसाव किया गया था जो आम जनमानस पर उसको छिड़काव कर दिया गया। तो यह बार बार इस तरह मस्टर्ड गैस द्वितीय विश्व युद्ध और प्रथम विश्व युद्ध में बहुत बड़े पैमाने पर उसका इस्तेमाल हुआ था। तो देखिए मस्टर्ड गैस विषैली गैस जिसका प्रयोग प्रथम विश्व युद्ध में रासायनिक हथियार के रूप में किया गया। यह गैस त्वचा के संपर्क में आने पर फफोले डाल देती है। ल्यूसाइट यह भी विषैले गैस है जिसका प्रयोग द्वितीय विश्व युद्ध में रासायनिक हथियार के रूप में किया गया था, ल्यूसाइट का। मिथाइल आइसोसाइनाइड यह विषैले गैस है और इसका रिसाव उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी के समय हो गया था। और फास्जीन तो कार्बोनिक कार्बोनिल क्लोराइड को फास्जीन भी कहते हैं। और फास्फीन तो यह फास्फोरस हाइड्राइड को फास्फीन कहा जाता है। औषधियाँ यानी ड्रग से संबंधित कुछ फैक्ट है। ऐसे पदार्थ जिनका उपयोग रोग के उपचार में होता है औषधि कहलाता है। औषधि की वह शाखा जिसमें संश्लिष्ट रासायनिक यौगिकों को शामिल किया जाता है उसको क्या कहेंगे? एलोपैथी। एलोपैथी मतलब क्या? जो अंग्रेजी इलाज, सिंपल समझिए, वो एलोपैथिक है। अब औषधियाँ, जो औषधियाँ विभिन्न प्रकार की होती हैं, उसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो औषधियों का वर्गीकरण, पहला एंटीबायोटिक्स, फिर एंटीपायरेटिक्स, एंटीसेप्टिक्स और एक निस्तेजक। और आगे देखेंगे, आगे डिटेल्स नीचे देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे हम लोग एंटीबायोटिक्स के बारे में। एंटीबायोटिक्स, तो एंटीबायोटिक्स क्या होता है? तो देखिए, एंटीबायोटिक्स मतलब ये औषधि सूक्ष्म जीवाणु, कवक आदि से निर्मित होते हैं। कौन? तो एंटीबायोटिक्स। इनका उपयोग जीवाणु को मारना और उनकी वृद्धि को रोकना ही इनका काम है। प्रथम एंटीबायोटिक्स औषधि पेनिसिलिन के खोजकर्ता कौन है? बार बार एग्जाम में आता है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। प्रमुख एंटीबायोटिक्स जैसे पेनिसिलिन, टेट्रासाइक्लिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, क्लोरोमाइसिटिसिन, ये सब क्या है? तो एंटी बायो एंटीबायोटिक्स है। और एंटीबायोटिक्स या ज्वारनाशी, यानी यह क्या करेगा एंटीबायोटिक्स? तो यह जीवाणु, कवक आदि से निर्मित होंगी और इसका उपयोग जीवाणु को मारना तथा इनका वृद्धि रोकना है। जबकि एंटीबायोटिक्स यह क्या है? ज्वारनाशी है, यानी कि कहीं दर्द हो रहा है, इस फूल गया शरीर, सूजन हो गया तो क्या करेगा? इनका प्रयोग शरीर में दर्द, ज्वार यानी बुखार उतारने में किया जाता है। एस्पिरिन, क्रोसिन, पैरासीटामोल आदि इसके उदाहरण हैं। एंटीसेप्टिक या जर्मनाशक, यानी कहीं कट फट जाए, घाव है तो उसके लिए तो उपयोग सूक्ष्म जीवाणु को मारने एवं उनकी वृद्धि को रोकने में होता है। शरीर में कट जाने एवं घाव हो जाने पर इनका प्रयोग होता है। कुछ प्रमुख औषधि जैसे phenol, hydrogen peroxide, tincture iodine, potassium permanganate, ethyl alcohol आदि हैं। और चौथा है निस्तेजक, यानी इनका उपयोग संवेदना को कम करने में होता है, जैसे कि शल्य चिकित्सा यानी कि ऑपरेशन में के दौरान जो मरीज है उसको यह दिया जाता है। उदाहरण chloroform, diethyl ether, nitrous oxide आदि। और सल्फा ड्रग, ये औषधियाँ सल्फर एवं नाइट्रोजन तत्वों से निर्मित होते हैं, जैसे सल्फानिलमाइड, सल्फाडाइजीन, सल्फाथायोजोल आदि। प्रथम सल्फा औषधि सल्फानिलमाइड है। प्रथम सल्फा औषधि कौन था? सल्फानिलमाइड। और प्रशांतक यह क्या होता है? ट्रैंक्विलाइजर। ये औषधियाँ मानसिक दबाव, चिंता, चिड़चिड़ापन आदि में आराम पहुंचाती है, जैसे वेरोनल, सेकोनल, ल्यूमिनल। हम लोग प्रायः डिस्कवरी में क्या देखते होइएगा तो ट्रैंक्विलाइजर का इस्तेमाल बाघों को किया जाता है, उनको दे दिया जाएगा तो वह कुछ देर के लिए मूर्छित हो जाएंगे, बेहोश हो जाएंगे। और प्रमुख मिश्र धातुओं के अवयव एवं उसका उपयोग, यह कोई भी एग्जाम हो उसमें एक क्वेश्चन तो इससे आता ही है। तो पहला है पीतल। या हम लोग का वीडियो लगभग 25 मिनट का हो चुका है, तो आशा करते हैं इसको अगले बार बनाएंगे। तब तक धन्यवाद। आशा करते हैं कि यह अच्छा लगे, जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।